हमारे शरीर के लिए वरदान है बादाम, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सही मात्रा में कितना सेवन ठीक है बादाम का? गर्मियों में हमें कितनी मात्रा में बादाम लेना चाहिए और सर्दियों में हमें कितनी मात्रा में बादाम लेना चाहिए? भीगे हुए बादामों में और बिना भीगे हुए बादामों में क्या अंतर होता है और हमारे शरीर के लिए कौन सा बेहतर है? तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको हर एक डिटेल साझा करूंगा। मैं आपको बताता हूं कि बादाम के हमारे शरीर के लिए ढेर सारे उपयोगी फ़ायदे हैं। हमारी आंखों की रोशनी हो, हमारी त्वचा यानी कि स्किन की हेल्थ की बात हो, हमारे बालों के पोषण की बात हो, बादाम में विटामिन और मिनरल्स का भंडार छिपा है। बादामों में vitamin E, calcium, zinc, magnesium, omega three fatty acids जैसे ढेर सारे उपहार के रूप में हमारे शरीर के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ें पाई जाती हैं। लेकिन अब मुद्दा यह है कि दोस्तों, हमें बादाम को भिगाना चाहिए या ऐसे ही सेवन करना चाहिए, और लेने चाहिए तो कितनी मात्रा में लेने चाहिए। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बताता हूं कि बादामों को कैसे भिगोना होता है और कब ये सबसे ज़्यादा असर करते हैं और बादाम को भिगोने से क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों, अगर हम रात भर बादाम भिगा के रखते हैं तो हमारे बादामों में पाए जाने वाले मिनरल्स और विटामिन्स एक्टिवेट होते हैं। दरअसल हम बात करें छिलके वाले बादामों में, तो छिलके के बादाम में होता है टेनिंग नाम का एक तत्व जो विटामिन्स और मिनरल्स को एक्टिवेट होने से थोड़ा रोकता है। जैसे ही हम इस बादाम को भिगोते हैं तो जो टेनिंग है वो विटामिन ई और कैल्शियम जैसी चीज़ें जो एक्टिवेट हो सकती थी उन्हें रोकता था, वो कभी भी नहीं रोकता है। इसलिए हमें हमेशा बादामों का सेवन गीला ही करना चाहिए, भीगे हुए बादामों का ही करना चाहिए। इनमें मात्रा विटामिन्स और मिनरल्स की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि ये विटामिन्स और मिनरल्स को एक्टिवेट कर देते हैं। अब बात यह है कि हमने बादाम तो भिगाए हैं और भीगे हुए बादामों का आपको फ़ायदा बताया है, लेकिन अब हमें बादाम कितनी मात्रा में लेने चाहिए दोस्तों, मात्रा सही क्या है? अगर आप बादाम का सेवन गर्मी में कर रहे हैं, लेकिन आप जिस एटमॉस्फेयर में रहते हैं, जिस प्रकृति में रहते हैं, जिस कमरे में सोते हैं, जिस कमरे में काम करते हैं, अगर वो कमरा ठंडा है, जैसे कि वहाँ एसी लगा हुआ है, आप चौबीस में से दस से बारह घंटे एसी में रहते हैं, तो आप बादाम की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रख सकते हैं। अमूमन गर्मी में बादाम पाँच या छः से ज़्यादा नहीं लेने चाहिए, लेकिन अगर आप बहुत ठंडे एटमॉस्फेयर में रहते हैं तो आप आठ से नौ बादाम भी ले सकते हैं। लेकिन आप जिस कमरे में रहते हैं, जहाँ बैठते हैं, वो थोड़ा गर्म है या वो प्रकृति थोड़ी गर्म है, तो आपको पाँच या छः से ज़्यादा बादाम नहीं लेने चाहिए। वहीं अगर बात करें सर्दियों की, तो सर्दियों में बादाम के ऊपर इतना ज़्यादा कंट्रोल रखने की ज़रूरत नहीं है। आप पंद्रह से बीस बादाम भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें आपके शरीर के साथ वो किसी अन्य प्रकार के साथ रिएक्ट ना कर रहा हो। दोस्तों, सवाल ये उठता है कि गर्मी में हमने पाँच से छः बादाम ही क्यों लेने हैं, ज़्यादा क्यों नहीं लेने?
बादाम दोस्तों हमारे शरीर के लिए बेहद गर्म होता है। गर्मी की वजह से ये हमारे शरीर में गर्मी पैदा कर देता है, जिसकी वजह से हमारे स्किन रिएक्शंस हो सकते हैं, हमारे डाइजेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर हम ज़्यादा बादाम का सेवन कर लेंगे तो हमारी पाचन शक्ति पे ये रिएक्ट करता है, जिसकी वजह से हमारे डाइजेशन में थोड़े उथल पुथल हो सकते हैं। इसलिए गर्मी में बादाम भिगो के खाएं, आपके विटामिन्स, कैल्शियम्स, मिनरल्स अच्छे से एक्टिवेट हो सके और आपको ये पूरा आपके शरीर में फ़ायदा दे सके और इसकी गर्मी भी थोड़ी कम हो सके। पानी में भिगोने से इसकी गर्मी भी थोड़ी सी कम होती है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। आपके सारे फ्रेंड्स और फैमिली को ये इन्फॉर्मेशन मिले इसलिए ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमारे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जो आपको ऐसी ढेर सारी टिप्स तक ले जाएगा, ज़रूर वहाँ जाके चेकआउट कीजिएगा, हमारे और ढेर सारे वीडियोज़ हैं।